हेलो दोस्तों, अगर अचानक से आपके घर में मेहमान आ जाएं तो दो कच्चे आलू से बनाएं बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पे दो कच्चे आलू ले लेंगे और इसको छील के धो के साफ़ कर लेंगे। और इसके बाद हम ग्रेटर ले लेंगे जिससे कद्दूकस करते हैं वो वाला। तो हम मीडियम साइज़ वाले से इसको कद्दूकस करेंगे, मोटे साइज़ से नहीं करेंगे, ना ही बहुत बारीक से, मीडियम वाले से करेंगे। तो इससे बहुत ही अच्छे आलू के लच्छे निकल निकल के आएंगे। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है, एक बार आप बनाएंगे तो आपको लगेगा कि ये नाश्ता कितना टेस्टी बनता है। तो इस तरीके से हम आलू को कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे कितने अच्छे आलू के लच्छे निकल रहे हैं, एकदम पतले पतले लंबे लंबे। इससे नाश्ता बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो अभी दोनों आलूओं को हम कद्दूकस कर लेते हैं। तो ये देखिए अब यहाँ पे हमने दोनों आलूओं को कद्दूकस कर लिया और ये सारे इस तरीके से हम इकट्ठे कर लेंगे। और अब हम एक बर्तन में पानी लेंगे और उसमें ये सारे आलू डाल देंगे, क्योंकि आलू जो है बहुत जल्दी काले पड़ जाते हैं। ये आप देख सकते हैं हमने जो पहले मतलब घिसा था ना, कद्दूकस किया था, वो काले पड़ने लग गए हैं। तो अभी इसको हम पानी में डाल देंगे। और अब हम क्या करेंगे कि एक बड़ी सी छन्नी लेंगे और इसमें सारे आलू डाल देंगे पानी से धो के। तो ये देखिए सारे हम इस तरीके से छन्नी में डाल देंगे और इसको हाथों से ऐसे दबा दबा के इसका सारा पानी निकाल देंगे। और अब हम एक दूसरा बाउल ले लेंगे और ये जो आलू है ना, इसका पानी तो सारा छान दिया है, पर इस तरीके से हम इसको लेंगे और दोनों हाथों में दबा दबा के इसका पानी निकाल देंगे, ताकि इसके पानी सारे निकल जाए अच्छे से, तो नाश्ता जो है बहुत बढ़िया क्रिस्पी बने। तो ये देखिए इस तरीके से हमने सारा पानी इसका निचोड़ दिया है, तो इसके सारे पानी निकल गए हैं। तो ये लच्छे खुलने लग गए हैं, मतलब बहुत ही बढ़िया लच्छे बन गए हैं आलू के। तो अभी हम सारे आलू में से ऐसे ही पानी निकाल लेंगे और सारा इस बाउल में रख लेंगे। और अब हम क्या करेंगे कि इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और उसके बाद से हम ढेर सारी धनिया पत्ती डालेंगे। तो धनिया पत्ती से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है नाश्ते में। और अब हम इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और इसे हम बहुत ही कम मसालों में बनाएंगे। आधी चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। यहाँ पे आप लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। आधे चम्मच इसमें चाट मसाला डालेंगे, इससे नाश्ता बहुत ही चटपटा टेस्टी बनेगा। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बेसन। यहाँ पे तीन बड़े चम्मच बेसन डाल रही हूँ मैं। आप यहाँ पे चाहें तो अगर बेसन आपको पसंद नहीं है तो आप यहाँ पे चावल का आटा भी डाल सकते हैं इसमें। अब इन सबको हम ऐसे हाथों से अच्छे से मिलाएंगे। तो ऐसे दबा दबा के इसको अच्छे से मिलाएंगे तो आलू के लच्छे में ये बेसन बहुत ही अच्छे से मिल जाएगा। और हमने इसमें नमक डाला है तो आलू में नमी ऐसे ही होती है तो ये अपने आप ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इसीलिए हमें आलू में से सारा पानी निकाल देना है। मतलब जब हमने आलू को कद्दूकस करके धो के लिया है उसी टाइम पे पानी अच्छे से निचोड़ के लेना है। अब देखिए इसको इस तरीके से अच्छे से मिलाते जाएंगे तो ये बहुत ही बढ़िया अच्छे से मिल जाएगा।
अब ये रेडी हो गया है तो अब हम इसमें से एक छोटे बॉल के साइज़ के बराबर का ले लेंगे और इस तरीके से हाथों से दबाते हुए इसको अच्छे से बांध लेंगे। तो आप चाहें तो इसको छोटे-छोटे बॉल की तरह बना के भी फ्राई कर सकते हैं या इस तरीके से हाथ से थोड़ा सा चपटा करके इसको बना लेंगे। अपने मनपसंद किसी भी शेप में इसको बना सकते हैं। और अब हमने यहाँ पे लिया है ब्रेड क्रम्स। तो यहाँ पे दो ब्रेड को आप मिक्सी के जार में डाल के पीस के भी इसका क्रम्स बना सकते हैं और इसमें इस तरीके से इसको लपेट देंगे। तो इसको थोड़ा सा हाथों से दबाते हुए ऐसे लपेट के निकाल लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ये बहुत ही अच्छा सा बन के रेडी हो गया है। अब हम इसी तरीके से सारे नाश्ते को बना लेंगे। अब इधर फ्राई पैन में हमने तेल गरम कर लिया है। तेल को अच्छा हाई फ्लेम पे एकदम बढ़िया सा गरम कर लेंगे। उसके बाद गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे और फिर हम इस सारे नाश्ते को इसमें डाल देंगे। जितने भी इसमें आएंगे अच्छे से एक बार में उतना हम सारा डाल देंगे इसमें। और इसे हम मीडियम फ्लेम पे ही सेकेंगे, हाई फ्लेम नहीं करेंगे वरना नाश्ता जो है वो एकदम से जल जाएगा। मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे तो अंदर से बढ़िया सा पक जाएगा और ऊपर से बढ़िया क्रिस्पी कुरकुरा हो जाएगा। तो ये देखिए थोड़ी देर बाद हम मतलब एक से डेढ़ मिनट के बाद से हम इसको पलट लेंगे। तो ये नाश्ता बहुत ही अच्छे से सिकने लग गया है। अब हम इसको एक साइड से पलट के और छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए, दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक जाए दो मिनट के लिए। तो यहाँ पे अब दो मिनट हो गए हैं तो अब हम दूसरी साइड से भी पलट देंगे इसको। और ये देखिए नाश्ता देखने में कितना टेस्टी लग रहा है, इसका कलर और भी बढ़िया भी आता जाएगा जैसे जैसे ये सिकेगा। तो अभी ये दोनों तरफ से पक गया है। अब दोनों तरफ से इसको अलटते पलटते अच्छे से सेक लेंगे एक मिनट के लिए और टोटल आपको चार से पाँच मिनट लगेंगे इस नाश्ते को सेकने में। और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार से आप इस नाश्ते को ज़रूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। कभी भी सुबह में हल्का फुल्का खाना हो या शाम के चाय के साथ कुछ चटपटा खाने का मन करे तो आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। बच्चों को ये नाश्ता बहुत पसंद आता है क्योंकि आलू से बनाते हैं ना तो इसका टेस्ट बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। आप इस नाश्ते को एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए देखने में लग रहा है ना कितना टेस्टी, एकदम देखते ही खाने का मन होता है। तो आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार से ज़रूर बना के खाएं। और ये देखिए इसको सॉस के साथ या हरी चटनी के साथ खाएंगे ना आपको बहुत पसंद आएगा। आपके घर में सब आपकी तारीफ़ करेंगे जब आप दो कच्चे आलू से इस तरीके का नाश्ता बनाकर उनको खिलाएंगे। ये देखिए ये ऊपर से कितना क्रिस्पी है और अंदर से एकदम सॉफ्ट है। ये नाश्ता घर में सबको बहुत ही पसंद आता है। I hope कि आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर मेरे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करके आप भी मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बनिए। जल्दी ही मिलते हैं आपसे एक ऐसी नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।